राम राम भाई सभी साथियों को, जितने भी SSC MTS की तैयारी करने वाले भाई बहन हैं सभी को राम राम। देखिए दोस्तों, अभी अभी एक सब बड़ी अपडेट आप सभी के लिए लेके आया हूँ। SSC MTS 2023 के लिए जो एडमिट कार्ड जारी होने हैं वो तीन रीजन के जो, जो एडमिट कार्ड हैं वो जारी हो चुके हैं। उनका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। साथ में ही अपना सबसे बड़ा जो रीजन है नॉर्थ रीजन होता है, जिसमें क्या है उनके एडमिट कार्ड जो हैं वो करीब दस दिन पहले आते हैं। तो अभी जो है उनके एडमिट कार्ड नहीं आए हैं। नॉर्थ रीजन के जो एडमिट कार्ड हैं मोस्ट प्रोबेबली चांस है कि आपके 22 तारीख को आपके एडमिट कार्ड आएंगे। 22 की 23 हो सकती है, लेकिन आसपास ही आएंगे, क्योंकि जनरली नॉर्थ रीजन के जो एडमिट कार्ड का जो स्टेटस जारी होता है वो 10 दिन पहले होता है। तो यहाँ पर आप मान सकते हो कि 22 या 23 तारीख को आपके जो एमटीएस के जो एडमिट कार्ड हैं नॉर्थ रीजन के वो आ जाएंगे। तो अभी क्या है, सिर्फ आपका स्टेटस शो होगा कि भाई आपका सेंटर जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है या फिर किस सिटी में है, ठीक है। ये आपको शो होगा कि भाई हमारा मान लीजिए दिल्ली में है या फिर मेरा लखनऊ में है, तो वो एक सिटी शो हो जाएगी। लेकिन जो बिल्कुल एग्ज़ाम सेंटर है वो अभी शो नहीं होगा, वो होगा आपका एग्ज़ाम की जो डेट होगी उससे चार दिन पहले। तो ये है भाई पूरी अपडेट। तो साउथ मतलब नॉर्थ रीजन की अगर बात करें तो 22 तारीख तक वेट कीजिए, 22 तारीख को आपको खुशखबरी मिलने के पूरे चांसेस हैं। बाकी तीन रीजन के जो एडमिट कार्ड हैं वो जारी हो चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.